अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम चार से छः साल तक के बच्चों के लिए जो हम किताबें ढूंढते हैं या किताबें तलाश करते हैं उनके डिज़ाइन एट्रीब्यूट देखेंगे और ये देखेंगे कि कौन सी किताबें डिज़ाइन के हिसाब से इंतहाई अप्रोप्रिएट हैं जो हम चार से छः साल तक के बच्चों को इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं। जैसा कि आप जानते ही हैं कि चार से छः साल तक का बच्चा स्कूल में एंटर हो चुका होता है और वो प्री स्कूल में पढ़ रहा होता है। सो वो प्री स्कूलर है और वो फॉर्मल एकेडमिक कॉन्सेप्ट से बहुत जल्द इंट्रोड्यूस होने वाला है और इसलिए उसकी कॉग्निटिव और लिंग्विस्टिक डेवलपमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। हमने ये देखना है कि कैसे लिटरेचर, कैसे कहानियाँ उसे मदद करेंगी उसकी कॉग्निटिव और लिंग्विस्टिक डेवलपमेंट में। सो, हम शुरू करते हैं। रेफरेंस के लिए आपके पास आर्टिकल मौजूद है, इसको आप खुद गो थ्रू भी कर सकते हैं। सबसे पहले हम शुरू करेंगे कॉग्निटिव स्किल्स से कि चार से छः साल के बच्चा जो कि ऑलरेडी प्री स्कूल के अंदर मौजूद है और बहुत से कॉन्सेप्ट उसको इंट्रोड्यूस हो चुके हैं और वो ऑलरेडी जानता है, हम ये देखना चाहेंगे कि उसकी कॉग्निटिव स्किल्स क्या कहती हैं। सो, इस उम्र के बच्चे, चार से छः साल के बच्चे ऑलरेडी कनेक्शन जो है वो डेवलप करना शुरू कर देते हैं कलर्स में, शेप्स में और साइज़ में, और ये कॉन्सेप्ट वो मैथमेटिक्स में ऑलरेडी पढ़ रहे होते हैं, लैंग्वेज डेवलपमेंट में कलर्स को आइडेंटिफाई कर रहे होते हैं और उनके अंदर कौन सी चीज़ें और डेवलप हो जाती हैं कॉग्निटिवली, उनको हम डिफरेंट किस्म के कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस करवाते हैं जैसे कि inside, outside, under and over. तो इन कॉन्सेप्ट के बारे में पता होता है कि इसका क्या माने हैं और इससे क्या मीनिंग लिया जा सकता है और इसे कहाँ इस्तेमाल किया जा सकता है। सो, इसके अलावा बच्चे जो हैं आपकी किताबों के अंदर जो इलस्ट्रेशंस बनी हुई होती हैं उनको डिफरेंट तरीके से क्लासीफाई कर सकते हैं। कलर्स की बेस पे क्लासीफाई कर सकते हैं, लाइंस की बेस पे क्लासीफाई कर सकते हैं, शेप्स की बेस पे क्लासीफाई कर सकते हैं। और आप देख ही रहे हैं कि ये तमाम की तमाम थिंकिंग प्रोसेस से रिलेटेड एस्पेक्ट हैं जो बच्चे सोचना शुरू कर देते हैं कि इनके दरमियान क्या एसोसिएशन है, क्या सिमिलैरिटीज़ हैं, क्या डिफरेंसेस हैं, और ये सारी की सारी कॉग्निटिव स्किल्स हैं। अगर हम बच्चों को ऐसी कहानियाँ इंट्रोड्यूस करवाते हैं जो उनकी इमेजिनेशन के यूनिवर्स को ट्रिगर करें और उनको मोटिवेट करें कि वो अपनी इमेजिनेशन में मज़ीद सोचें और मज़ीद जाके अपनी स्टोरीज़ बनाएं और एक एडवेंचर पे चले जाएं, तो ये किताबें बहुत ही बेहतरीन किताबें साबित होती हैं बच्चों के कॉग्निटिव डेवलपमेंट के अंदर। तो इसके अंदर बहुत ज़रूरी होता है कि हम इमेजेस को इस तरीके से सेट करें ताकि बच्चे सोच सकें कॉज और इफ़ेक्ट का रिलेशनशिप, और ये क्या कर रहे हैं, वो सोच रहे हैं कि ये चीज़ क्यों हुई और इसका कॉज क्या है, अगर ऐसा होता है तो इसका इफ़ेक्ट क्या हो सकता है, और उनके अंदर ये सवालात पैदा हों जैसे कि ये क्यों हुआ, ये कैसे हुआ। अब विजुअल्स कैसी होनी चाहिए? विजुअल्स ऐसी होनी चाहिए जिसके अंदर इंटरप्रिटेशन जो है बच्चे कर सकें। एब्सोल्यूट विजुअल्स की जगह कहानी की विजुअल्स में एक ना एक सवाल रह जाना चाहिए जिससे बच्चे इंटरप्रेट कर सकें कि आगे क्या होने जा रहा है।
उसके अलावा आपकी जो विजुअल्स हैं कहानी के टेक्स्ट से, पूरी किताब से इंटीग्रेट होनी चाहिए ताकि वो वर्बल टेक्स्ट को विजुअल टेक्स्ट सपोर्ट कर सके और बच्चों की इमेजिनेशन को इतना ट्रिगर करे, उन्हें इतना मोटिवेट करे, उनका इतना इंटरेस्ट डेवलप करे ताकि वो अगली डायमेंशन में खुद सोच सकें अपने आप को उस कैरेक्टर के अंदर रख के। दूसरी चीज़ हमारे सामने आती है वो है लिंग्विस्टिक स्किल। इस उम्र के बच्चे लेटर्स भी जानते हैं, नंबर्स भी जानते हैं, सेंटेंस भी सेंटेंसेस भी पढ़ सकते हैं और बहुत से सेंटेंसेस बोल भी सकते हैं क्योंकि वो फॉर्मल एकेडमिक से अनकरीब इंट्रोड्यूस होने वाले हैं। सो, आपकी जो लिंग्विस्टिक एफर्ट्स हैं किताब के अंदर वो डिफरेंट एलिमेंट से विजुअल एलिमेंट के थ्रू सपोर्ट की जा सकती हैं, लाइन से सपोर्ट की जा सकती हैं, कलर से सपोर्ट की जा सकती हैं, शेप और स्पेस से सपोर्ट की जाती हैं। लेट्स चेक इट आउट कि कलर से कैसे सपोर्ट किया जा सकता है बच्चों की लिंग्विस्टिक स्किल को। सो, जो हम कलर्स कर रहे हैं अपने विजुअल में, उसमें जो कैरेक्टर है उसकी फीलिंग्स को हम पोर्ट्रे कर सकते हैं कलर्स के थ्रू। उसके अलावा हम कलर्स के थ्रू बता सकते हैं कि जो सीन होने जा रहा है या जो सीन चल रहा है और जो प्लॉट हमारे सामने मौजूद है उसके अंदर क्या चीज़ें हैं। डार्क कलर से, कंट्रास्टिंग कलर से हम एक सीन क्रिएट कर सकते हैं। उसके अलावा हमारी लिंग्विस्टिक स्किल्स के अंदर आ जाती हैं लाइंस। लाइंस को अगर हम क्रिएटिव तरीके से इस्तेमाल करते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो बताता है कि कैरेक्टर का एक्शन क्या है, वो कर क्या रहा है। सो लाइंस हमें हेल्प आउट करती हैं। स्पेस हमें ये बताती है कि मुख्तलिफ आपकी किताब के अंदर, स्टोरी के अंदर जो विजुअल हैं वो कहाँ कहाँ पे हैं और बच्चों को प्रॉपरली कॉम्प्रीहेंड करने में मदद करती है। और हमारे पास आखिरी चीज़ आ जाती है शेप्स। शेप्स के थ्रू जो है बच्चे समझने की कोशिश करते हैं कि ये ऑब्जेक्ट्स क्या हैं, उनको आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं, उनके नाम जानने की कोशिश करते हैं। तो इस तरीके से बच्चों की कॉग्निटिव और लिंग्विस्टिक स्किल्स हमें Children Literature के थ्रू डेवलप करने में मदद मिल सकती है। और अगर वो किताब लिंग्विस्टिकली अट्रैक्टिव हो और अगर विजुअली अट्रैक्टिव हो तो बच्चे उसमें ज़रूर इंटरेस्ट लेते हैं और उसे ज़रूर पढ़ते हैं। सो, अगली स्लाइड तक के लिए हम दोबारा मिलेंगे, तब तक थैंक यू सो मच।